इस वीडियो में हम बात करेंगे कर्क राशि और लगन के लिए अप्रैल 2021 का महीना कैसा रहेगा। तो आपके सामने ये कुंडली प्रदर्शित हो रही है। ये कुंडली अप्रैल 2021 के अकॉर्डिंग ही तैयार की गई है और इसमें जो ग्रहों की प्लेसमेंट दिख रही है वो भी आपको अप्रैल के अनुसार ही दिखाई गई है। तो सबसे पहले देखिए, आप यहाँ पर देख लीजिए अपना अगर चार नंबर लिखा है आपका ओनली तो आपका कर्क लगन है। तो कर्क लगन जिनका है वो भी ये वीडियो देख सकते हैं और जिनका यहाँ पर चंद्रमा है किसी भी भाव में चार नंबर के साथ इस पूरी कुंडली में, वो भी ये वीडियो देख सकते हैं। जब हम गोचर को अप्लाई करते हैं तो चाहे चंद्र राशि हो चाहे लग्न हो, गोचर सेम ही अप्लाई होगा। तो सबसे पहले बात करेंगे अब आपके लिए सेकंड हाउस के लॉर्ड सूर्य की। सूर्य का गोचर 14 अप्रैल तक मीन राशि में रहेगा, तो सूर्य आपके भाग्य स्थान में रहेंगे। भाग्य स्थान में सूर्य का होना ये आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, भाग्य का साथ दिलाएंगे, आपको पिताजी से काफ़ी अच्छा सहयोग दिलाएंगे। कोई दूर की यात्रा हो सकती है अपनी फैमिली के साथ, दूर की यात्रा पर कोई बड़ा खर्चा हो सकता है। इस समय में अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको हायर एजुकेशन में बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो सूर्य का जो गोचर है नाइन्थ हाउस में काफ़ी अच्छा रहने वाला है, काफ़ी आपको लाभ मिलने वाला है इस गोचर का। इसके साथ ही साथ सूर्य देखेंगे यहाँ से थर्ड हाउस को, तो थर्ड हाउस को देखने से आपके छोटे भाई बहनों के साथ थोड़े बहुत संबंधों में आपको दिक्कत आ सकती है। इसके अलावा सूर्य यहाँ से आपका साहस भी बढ़ाएंगे, तो निश्चित रूप से आपको इस समय में सूर्य अच्छे रिजल्ट देंगे। धन को लेकर या अन्य जो भी आपके जो कार्य हैं उनको लेकर सारे यहाँ पर सूर्य के रिजल्ट आपको काफ़ी अच्छे रहेंगे। इसके बाद सूर्य हो जाएंगे उच्च के, तो उच्च के होने के बाद सूर्य यहाँ पर और भी अच्छे रिजल्ट आपको प्रोवाइड करेंगे। देखिए सूर्य यहाँ पर उच्च के हो जाएंगे, साथ ही यहाँ पर बुध और शुक्र भी रहेंगे सूर्य के साथ, तो ये आपके लिए अच्छी जॉब पाने का मौका रहेगा। साथ ही साथ इस समय में कोई हो सकता है आपने पहले इंटरव्यू दिया हो, अभी तक क्लियर नहीं हुआ हो, या फिर कोई ऐसा एग्ज़ाम दिया हो जिसका रिजल्ट नहीं आया हो, तो वो सब आपके कार्य बनेंगे। इसके साथ ही यहाँ पर बुध शुक्र का होना भी आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। अगर आप कोई गायन के फील्ड में हैं, कोई एक्टिंग के फील्ड में कह लीजिए, तो बहुत अच्छा होने वाला है। आप कोई पब्लिक फिगर हैं, कोई राजनीति से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, या कोई ऐसे फील्ड से जुड़े हुए जैसे स्पोर्ट्स वगैरह का फील्ड है, या कोई भी ऐसा फील्ड जिसमें लोग बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं, या कोई पब्लिक स्पीकर हैं, तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। शुक्र के यहाँ साथ रहने से आपको अपने कार्यस्थल पर अपने जॉब में स्त्रियों का काफ़ी अच्छा सहयोग मिलने वाला है और इस समय को आप काफ़ी अच्छे एंजॉय करेंगे। तो सूर्य का यहाँ पर होना आपको अच्छा प्रमोशन भी दिला सकता है। साथ ही साथ देखिए जो जो लोग अपने किसी बॉस के संपर्क में ज़्यादा रहते हैं उनका कई बार विवाद होने की संभावना भी बनेगी। तो यहाँ पर सूर्य जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा घमंडी भी बनाएंगे अपने जॉब में। तो ये जो समस्या रहती है कई बार हम किसी की सुनते नहीं हैं, वैसे ही आपकी परिस्थिति यहाँ पर होगी। आप सूर्य के यहाँ होने से किसी की बात को नहीं सुनना चाहेंगे, अब अपने ही अकॉर्डिंग काम करना चाहेंगे। बुध के यहाँ होने से आपकी वाणी में हाजिर जवाबी होगी, तो आप जो भी कार्य करेंगे उसमें हमेशा हाजिर जवाब रहेंगे। तो ये काफ़ी अच्छा जो महीना है आपके लिए रहने वाला है अप्रैल का, क्योंकि शुरुआत में भाग्य साथ देगा। इसके अलावा भाग्य से आपको धन भी मिलेगा और सब कुछ वो कार्य बनेंगे जो आप बहुत लंबे समय से वेट कर रहे थे जिनके लिए, वो सारे कार्य यहाँ पर आपके सफल होने वाले। इसके बाद हम बात करेंगे थर्ड हाउस के स्वामी की। थर्ड हाउस के स्वामी बुध हैं और बुध एक अप्रैल से मीन में चले जाएंगे। तो मीन में ये चले जाएंगे, नीच के हो जाएंगे। यहाँ पर थर्ड हाउस के स्वामी हैं और आपके लिए ये ट्वेल्थ लॉर्ड है। तो नीच के होने तक थोड़ी दिक्कत आ सकती है आपको, वाणी को लेकर दिक्कत आ सकती है या किसी अन्य ऐसे कार्य को लेकर जैसे त्वचा से संबंधित रोग हों या आपको एनालिटिकल स्किल्स हैं जो आपके, उनमें थोड़ी बहुत दिक्कत रह सकती है। अगर आप कोई ऐसे फील्ड से जुड़े हैं जैसे बैंकिंग सेक्टर है तो आपकी जो कैलकुलेटिव पावर है वो थोड़ी कम रह सकती है। इसके साथ ही साथ बुध हैं वो हमारे ब्रेन को रिप्रेजेंट करते हैं, तंत्रिका तंत्र को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आपको मस्तिष्क से रिलेटेड कोई दिक्कत रह सकती है। इसके बाद बुध प्रवेश करेंगे टेंथ हाउस में, तो टेंथ हाउस में ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट देंगे आपको, जैसे मैंने यहाँ पर बोला। तो यहाँ पर जो रिजल्ट हैं बुध के वो शुरुआत में अच्छे नहीं हैं इतने, लेकिन बाद में मेष राशि में जाने के बाद और सूर्य का साथ इनको मिलने के बाद ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट 16 अप्रैल के बाद आपको देने वाले हैं। इसके बाद आते हैं फोर्थ हाउस में। फोर्थ हाउस के लॉर्ड हैं शुक्र, और शुक्र 9 अप्रैल तक मीन राशि में रहने वाले हैं। तो शुक्र यहाँ पर उच्च के रहने वाले हैं। अब ये जो शुक्र आपका उच्च का होगा तो निश्चित ही ये कहा जा सकता है आपको दूर की यात्रा करवा सकता है, धार्मिक कार्यों में रुचि देंगे। इसके अलावा आप फॉरेन ट्रेवल कर सकते हैं, घर से दूर जाने के योग अवश्य बनेंगे। इसके अलावा लाभ के योग भी बनेंगे, भाग्य साथ देगा। तो शुक्र का जो मेन राशि का गोचर है वो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। इसके अलावा यहाँ से क्योंकि ये फोर्थ लॉर्ड है आपके, और फोर्थ लॉर्ड होने की वजह से जब उच्च के होंगे तो आपको इस फोर्थ हाउस की भी वृद्धि देखने को मिलेगी, घर का सुख अच्छा मिलेगा आपको, प्रॉपर्टी वगैरह का फ़ायदा होगा और ये सब भाग्य की सहायता से होगा। तो शुरुआत से ही शुक्र इस महीने में आपको अच्छे रिजल्ट देंगे। इसके बाद शुक्र चले जाएंगे आपके टेंथ हाउस में, तो टेंथ हाउस में जाने के बाद ये अपनी राशि को भी देखेंगे, तो इसके बाद भी आपको ये काफ़ी अच्छे रिजल्ट यहाँ पर पारिवारिक सुख या घर के सुख के मामले में देते रहेंगे।
पर टेंथ हाउस में इनका रोल थोड़ा सा अलग हो जाएगा, आपको फेमस बनाने में ये काफ़ी अच्छा योगदान यहाँ पर देंगे। आपकी कोई जो क्रिएटिविटी है उसको लोगों के सामने लाने में काफ़ी अच्छा सहयोग ये आपको देने वाले हैं। तो शुक्र के रिजल्ट काफ़ी अच्छे रहेंगे और शुक्र की राशि में क्योंकि राहु भी गोचर कर रहे हैं और लाभ स्थान में भी इनकी राशि है आपके, तो ये कोई अच्छा लाभ दिखाता है आपको अपने जॉब से। इसके बाद हम आते हैं सीधा फिफ्थ हाउस पे और फिफ्थ हाउस के लॉर्ड जो कि मंगल हैं, मंगल का गोचर शुरुआत में राहु के साथ ही ये रहने वाले हैं। तेरह अप्रैल तक ये लगभग आपके लिए वृषभ में रहने वाले हैं। तो तेरह अप्रैल तक का जो समय रहेगा, बड़े भाई के साथ आपका विवाद हो सकता है। धन को लेकर अच्छे संकेत मिलेंगे, लेकिन आप मंगल के यहाँ रहने से किसी भी प्रकार से कोई भी अनैतिक तरीका अपनाते हुए या कोई अवैधानिक तरीका अपनाते हुए धन पाने की कोशिश ना करें। अपने धन की बहुत जल्दी जल्दी वृद्धि करने के सोचेंगे और आप जो भी कार्य करेंगे उसमें लाभ को देखेंगे। तो आपके जो लोग जो आपको जानते हैं, जो आपको सपोर्ट करते हैं, आपको फॉलो करते हैं, उनका कोई भी आप गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। मंगल के यहाँ होने से आपको प्रॉपर्टी संबंधी फ़ायदा होगा। संतान को लेकर भी अच्छे रिजल्ट रहेंगे, लेकिन संतान के साथ मतभेद भी हो सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ से अगर बात करें तो मंगल देखेंगे फोर्थ हाउस को। फोर्थ हाउस को देखने से भी थोड़ी बहुत दिक्कतें आपको पारिवारिक जो वातावरण है उसको लेकर आ सकती हैं। इसके बाद मंगल जा रहे हैं आपके बारहवें स्थान में। बारहवें स्थान में मंगल का जाना ये मैरिड लाइफ का सुख है उसको थोड़ा सा कम करेगा, क्योंकि मंगल यहाँ पर आपको काफ़ी रोमांटिक बना देगा, काफ़ी ज़्यादा सेक्सुअल बना देगा, जिसकी वजह से आपके लाइफ पार्टनर के साथ आपका झगड़ा हो सकता है। तो ये दिक्कत आपको रह सकती है। साथ ही क्योंकि सेवन्थ हाउस का जो स्वामी सेवन्थ हाउस में ही ट्रांजिट कर रहे हैं शनि, तो इस वजह से ऑलरेडी आप थोड़े से परेशान हो सकते हैं इस समय में मैरिड लाइफ से। पर मंगल का जो मिथुन राशि का गोचर है ये भी आपको ज़्यादा परेशान करने वाला है। तो ये जो समय है इसमें फिफ्थ हाउस के स्वामी का आपको ट्वेल्थ हाउस में जाना ये दिखाता है कि आप कोई दूर की यात्रा कर सकते हैं, एजुकेशन के लिए खर्चा कर सकते हैं, संतान के लिए खर्चा कर सकते हैं। इसके अलावा आपके टेंथ लॉर्ड मंगल बारहवें स्थान में, तो जॉब को लेके थोड़ी बहुत दिक्कतें आ सकती हैं। इसके अलावा जो लोग फॉरेन में अपना जॉब चाहते हैं, विदेश में चाहते हैं, उनके लिए मंगल अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं। तो कुल मिलाकर ये जो समय रहेगा ये आपको थोड़ी बहुत परेशानी में मंगल का डाल सकता है। इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर गुरु की। गुरु जो कि सिक्स्थ लॉर्ड है और धनु के स्वामी हैं। इसके अलावा आपके नाइन्थ हाउस के भी स्वामी हैं गुरु, और गुरु ट्रांजिट करेंगे आपके अष्टम में। तो अष्टम का जो गुरु है ये छः अप्रैल से आएंगे आपके कुंभ राशि में।
यहाँ पर ये आपके लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे, इंट्यूशन पावर को बढ़ाएंगे, अकल्ट में आपको इंटरेस्ट काफ़ी अच्छा देंगे। इसके अलावा ये धन स्थान को देखेंगे, मतलब वाणी के स्थान को देखेंगे, तो यहाँ पर धन की वृद्धि करेंगे, आप बचत अच्छी कर पाएंगे गुरु की इस दृष्टि की वजह से। इसके अलावा आपको प्रॉपर्टी की प्राप्ति हो सकती है अपने इन-लॉज से, इन-लॉज से आपके संबंध काफ़ी अच्छे रहेंगे। इसके अलावा आपको अपनी जो पैतृक संपत्ति है उसका हिस्सा भी मिल सकता है। तो गुरु का ये ट्रांजिट काफ़ी अच्छा रहने वाला है। इसके साथ ही आपका जो इंटरेस्ट है किसी रिसर्च के विषय में, किसी साइंटिफिक विषय में या फिर ज्योतिष वगैरह में, अकल्ट में काफ़ी अच्छा रहेगा और इंट्यूशन पावर आपकी कमाल की रहने वाली है। तो ये काफ़ी अच्छा गोचर आपके लिए कहा जा सकता है गुरु का। इसके बाद बात करें शनि की, तो शनि देखिए एट्थ लॉर्ड है, तो एट्थ लॉर्ड होने की वजह से और अपनी खुद की राशि में होने की वजह से भी अगर आपकी जो कुंडली में स्थिति अच्छी नहीं है शनि की, तो यहाँ थोड़ी बहुत तकलीफ देने ही वाले हैं आपको मैरिड लाइफ में, बिजनेस में, इन सब में, और हेल्थ को लेकर भी थोड़ी दिक्कत होने वाली है। तो ये जो शनि का समय है इसमें आप बहुत ज़्यादा स्लो पड़ जाएंगे, आपको लगेगा आपका जीवन जैसे थम गया है, आपका स्वास्थ्य भी कुछ इसी प्रकार का रहेगा, आपके शरीर में तेज़ी नहीं रहेगी। तो हो सके जहाँ तक आप थोड़ी एक्सरसाइज वगैरह लीजिए, सुबह आप घूमने निकलिए और आप रनिंग कीजिए, जिससे आपके शरीर में एक फुर्ती आएगी और आप अच्छे से काम कर पाएंगे। थोड़ा बहुत हेल्थ इश्यू भी इस वजह से आपको रह सकता है। तो ये जो स्थिति है कुछ इस प्रकार से आपके लिए रहने वाली है इस मंथ में। अब देखिए यहाँ पर हम बात कर रहे हैं तो राहु केतु के वीडियोस आप काफ़ी देख चुके हैं। ये जो मंथ है आपके लिए शेयर मार्केट वगैरह से, जुआ सट्टा लॉटरी वगैरह से भी काफ़ी आपको लाभ देने वाला है। तो ज़्यादा हम चर्चा नहीं करेंगे, अब कुछ ऐसे दिनों की भी बात करेंगे जो आपके लिए विशेष परेशानी वाले रह सकते हैं। देखिए जब चंद्रमा का ट्रांजिट होगा धनु में, तो तीन और चार को आपको कार्यस्थल पर थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। कोई हो सकता है आपके शत्रु जो आपको परेशान करने की कोशिश करें, बिना कारण आपका किसी से विवाद हो सकता है। इसके अलावा अन्य कई प्रकार की दिक्कतें भी आपको आ सकती हैं स्वास्थ्य को लेकर या धन के खर्चों को लेकर। इसके बाद जब चंद्रमा का ट्रांजिट होगा कुंभ में, तो सात, आठ और नौ अप्रैल को ये समय आपके लिए मानसिक रूप से स्थिति अच्छी नहीं रहेगी। तो कुल मिलाकर ये जो दिन है इनमें किसी भी अतिरिक्त कार्य का बर्डन अपने ऊपर लेने की कोशिश ना करें। इन तीन दिनों में आपको एक्सीडेंट की संभावना बनेगी, पर गुरु के साथ चंद्रमा के रहने से आपका इंटरेस्ट है जो अकल्ट में या कोई रहस्यमय विषय में या कोई रिसर्च के विषय में काफ़ी ज़्यादा रहेगा।
इसके साथ ही देखिए जो चंद्रमा का ट्रांजिट है आपके बारहवें स्थान में होगा सत्रह, अट्ठारह और उन्नीस को। तो इस दौरान आपको फॉरेन से जुड़े हुए मामलों में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे हालांकि, लेकिन यहाँ स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें बहुत ज़्यादा रह सकती हैं, खर्चे बढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपको ये चंद्रमा के बारहवें स्थान में होने से निर्णय लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी रह सकती है। तो ये जो आप निर्णय लेंगे वो आने वाले दिनों में कोई इन दिनों को टाल कर ले सकते हैं। देखिए लगभग हमने इस वीडियो में चर्चा कर ली है, तो इस वीडियो में फ़िलहाल बस इतना ही।